Brought to you by My11circle. Win first prize 1 crore. Download the app now.
Sports Tak पर आप सभी का स्वागत है। वक्त है cricket xchange का। Cricket xchange की बात करेंगे, द sports Tak डॉट कॉम पर जाएं और आप खेल सकते हैं cricket xchange. देखिए बढ़िया नए ग्राफिक्स बने हैं आज cricket xchange में आप सभी के लिए। तो बात करते हैं cricket xchange की। गेनर लूजर, यानी कल जो दो मुकाबले हुए थे उसमें पहले मुकाबले में से टॉप गेनर और टॉप लूजर कौन रहा उसकी। तो सबसे पहले बात करते हैं glenn maxwell की, क्योंकि चौवन रन इन्होंने बनाए, एक सौ तिरसठ दशमलव छह का स्ट्राइक रेट रहा, एक विकेट भी लिया इन्होंने। टोटल पॉइंट्स इन्होंने कमाए हैं कल cricket xchange में एक सौ आठ, और अगर देखा जाए तो सत्रह दशमलव एक से ये अपनी ओपनिंग वैल्यू से ऊपर रहे। ओपनिंग वैल्यू इनकी पांच सौ बावन दशमलव पांच की थी, क्लोजिंग इनकी छह सौ छियालीस दशमलव नौ की रही। यानी अगर आपने कल glenn maxwell को पिक किया होगा एज एन गेनर तो आपका बड़ा मुनाफा हुआ होगा। वहीं अगर आपने बटलर को लिया होगा एज अ गेनर तो आपका नुकसान हुआ होगा, क्योंकि ये महाशय कल परफॉर्मेंस नहीं आया। रन जीरो तो सब चीज जीरो। टोटल पॉइंट्स इनके थे माइनस टू में। खैर इनकी ओपनिंग वैल्यू तो जबरदस्त थी सात सौ पंद्रह दशमलव नौ की, क्योंकि परफॉर्मेंस इनका नहीं आया और पॉइंट्स इनके माइनस में रहे, इसीलिए सोलह दशमलव छह से ये अपनी ओपनिंग वैल्यू से धड़ाम से नीचे गिरे और पांच सौ छियानवे दशमलव छह इनकी क्लोजिंग रही। तो jos buttler को अगर आपने एज अ गेनर लिया होगा या फिर एक खिलाड़ी जो कि अच्छा परफॉर्म करेगा cricket xchange में तो आपका नुकसान हुआ होगा। लेकिन कल अगर आपने इनको ऐसा पिक किया होगा कि यार नहीं इनका परफॉर्मेंस आज नहीं चलेगा तो हम इन्हें एज अ लूजर ले लेते हैं, तो ये आपका मुनाफा हुआ होगा cricket xchange में। तो यही है cricket xchange. अब आपको दूसरे मैच के बारे में बताते हैं। दो खिलाड़ी पहले मैच के तो हमने आपको बताए हैं, अब आपको दूसरे खिलाड़ी rinku singh और महीश तीक्षणा। तीक्षणा के लिए कुछ भी ठीक नहीं रहा कल, rinku singh के लिए बहुत सारी चीजें अच्छी रहीं। चौवन इन्होंने बनाए, हो सकता है और भी बनाते लेकिन ये रन आउट हो गए थे। एक सौ पच्चीस दशमलव आठ का इनका स्ट्राइक रेट रहा था और पंद्रह दशमलव आठ से ये अपनी ओपनिंग वैल्यू से जो है वो ऊपर रहे। छियासी पॉइंट से इनके कल, अ, cricket xchange में जाके। अब आप द sports Tak डॉट कॉम में cricket xchange जा सकते हैं, क्योंकि इसी तरीके से आपको टॉप गेनर टॉप लूजर मिलेगा। महीश तीक्षणा की बात करें तो इकोनॉमी इनकी सात दशमलव तीन की रही, पॉइंट्स इन्होंने नहीं कमाए क्योंकि इन्होंने कल विकेट भी नहीं लिए, तो इसीलिए, अ, इनकी क्लोजिंग वैल्यू जो रही एक सौ चौरासी दशमलव नौ की रही, पंद्रह प्रतिशत से ये नीचे गिरे हैं। तो ये रहे कल के दूसरे मैच के टॉप गेनर और टॉप लूजर। लेकिन अब तक आईपीएल में फिलहाल जो इकसठ मैच हो चुके हैं, बिगेस्ट गेनर और बिगेस्ट लूजर की अगर बात करें जो अभी तक टॉप पर आया है उनकी बात करते हैं। पीयूष चावला, ऑक्शन प्राइस था इनका पचास लाख का, टोटल पॉइंट्स अब तक हो गए हैं पांच सौ तिरानवे, गेन किया है दो सौ सड़सठ दशमलव छह प्रतिशत से जो इनका बेस प्राइस था उससे ऊपर। अगर स्टॉक वैल्यू की बात करें तो पीयूष चावला का स्टॉक यहां से शुरू होता है दो सौ, जो ग्रीन लाइन है, यहां से चलते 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 ये पांच सौ तिरानवे पर आते हैं। वहीं अगर बात करें सुनील नारायण की, छह करोड़ इनका ऑक्शन प्राइस, टोटल पॉइंट्स अब तक यहां पर cricket xchange में देखिए तीन सौ चौवन, पैंतीस दशमलव सात प्रतिशत से ये नीचे गिरे हैं अपने बेस से, यानी 400 जो इनका पॉइंट था यहाँ शुरू होते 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 आया और उसके बाद ये आ गए हैं एकदम नीचे पे, और यही कारण है कि तीन सौ चौवन पर ये पॉइंट पर जो आके हैं गिर चुके हैं। और अब तक बिगेस्ट गेनर और लूजर जो है आईपीएल में जितने मैच हो गए हैं उसके बाद वो हैं पीयूष चावला और सुनील नारायण, क्योंकि इनका बेस प्राइस से ये अलग गए हैं और बेस प्राइस से ये भी एकदम अलग गए हैं। तो ये है cricket xchange. आप द sports tak डॉट कॉम पर जा सकते हैं, cricket xchange खेल सकते हैं, वहां पर आपको ढेर सारा इनाम मिलेगा। साथ ही साथ आप इन्फिनिक्स का मोबाइल फोन भी जबरदस्त जीत सकते हैं। और आप sports tak को सब्सक्राइब करें क्योंकि आपके लिए इस तरीके के videos हम आपको लाते रहेंगे। Thank you.
Match से जुड़े आपके हर सवाल का हम देंगे जवाब। जानने के लिए हर update, live analysis, special interviews, download कीजिए sports Tak ऐप।